गुनेदर बताये सबस्यादा फोकस कौन से स्टॉक पे अब तीके रज़त आज थोड़ा सब रिस्क लेने का दिना है मैंने मैंने एक रिस्की स्टॉक अरिंटी पाय किया है रिस्की इसलिए क्योंकि चल भी चुका है लिकिन रिस्की इसलिए नहीं भी है क्योंकि यहां पर मर्केटर आपकी स्कीन पर है कुछ दे के लिए जाए इसको मंतली चार्ट्स पर मंतली चार्ट्स पर यह 2015 के हाई पर 16 के हाई पर और क्या करने जा रहा है शुकावार है ना इसलिए मैंने स्टेट को पिक किया है 2014 कर याद रखेगा हाई जो है वो था करीब-करीब 40.80 पैस से काटता है तो यह 2011, 12, 13, 14, 15 और 16 के highest levels पर होगा यानि आज अगर weekly closing 41 के उपर आती है तो यह multi-year breakout होगा on weekly charge, monthly charge, एक और चीज़ अगर आप इसके delivery volumes को देखे रजट शाप delivery volumes, strong delivery volumes और एक चीज़ और आप इसमें पिछले अगर आप कुछ दिरों में देखें किसी चीज़ को ऐसा मैं सोचेगा कि ओवर बॉट है अगर आप ट्रेडर है फ्रेंकिल स्टिकिंग ओवर बॉट चीज थोड़ी सी स्पेकुलिशन भी करना चाहते हैं तो इस वक्त मर्केटर को देखे जरे पूरा शिपिंग स्पेस काफी वाइबरेंट है पूरा शिपिंग स्पेस और क्योंकि मेरेको मन्थली और डेली और वीकली सब पर मेंडेट मिल रहा है तो I think मैं इसको चेस करना चाहू तो बहुत सारी चीज़े थी इनके बास और इन्होंने डेट कम करने पर रज़त काफी जोड दिया है तो यह सारी खबरे थी और जिस तरीके से I think weekly और मंथली चार्ट पे कॉमिनेशन के लिए जा रहे है ना वो चीज़ बहुत अप्ट्रेक कर रही है I think मैं एक मेंडेट ल अच्छे से explain तो करी दिया I think जिस तरह के factors आप आगे highlight कर रहे है उसे साब से तो काफी exciting opportunity लग रही है N-Levels पर जहां पर market में बहुत easy नहीं है अची opportunities को ढूंड करना ढूंड के लाना So I definitely feel कि ये sector में भी एक sectoral interest आ सकता है और दिख भी रहा है थोड़ा थोड़ा और down side काफी limited है और government के कुछ initiatives है जो इस sector के लिए भी warranted है जैसे करते है ने एक-एक करके government decisions ले रही है and I think something is ahead of us for this sector as well So I think it's a good pick Virendra Harry, थोड़ा सा trader बनके बाद करियेगा अगर थोड़ा सा कुछ risky भी pick करना है लेकिन lucrative I am just putting my instance, मैं अपना example दे रहा हूँ, मेरको marketer इस तो अच्छा लगा कि यार मेरे पे खोने के लिए बहुत कुछ नहीं है मैं strength पर focus कर रहा हूँ, मैं strength buy कर रहा हूँ, मैं multi-year breakouts को buy कर रहा हूँ और आप I think इस perspective से क्या सही समझते हैं, where you are buying strength और आप risk reward ratio काफी अच्छा देख रहे हैं तेकि जहां तक marketer का सवाल है, आपने बिल्कुल सही फर्माया कि 2011-12 से यह stock एक downtrend में है और इसका logic और कारण बहुत साफ है कि 2012 में Baltic freight index dry, वो peak weather वहाँ से it's on a downtrend सी फिलहाल हमने एक bounce देखा है Baltic index में, उसमें कोई खास अपमूँ देखा नहीं है तो अब तक जो भी हमने marketer पर bounce देखा है, वो purely उमीदों पर कायम है और कोई खास fundamental changes पर कायम नहीं है तो मैं मतना कि ऐसे हालात पर कोई stock को खरीदना शायद एक investment perspective से अच्छा नहीं होगा मैं आपसे बिल्कुल सहमाद हूँ कि momentum stock के साथ है, तो momentum में इन ऐसरी से definitely खरी सकते है अधर देन momentum में शायद इस stock को नहीं खरीदूगा चले किरन जाज़ जी हमारे साथ जुणे है, किरन जी नमस्कार स्वागत है आपका सार यही बात हो रही है कि markets पे जिस साबसे इसमें liquidity dividend rally देखने को मिल रही है क्या खरीदना चाहिए, आपके radar पर बताएं से, stocks कौन से है, top 3 trades अगर आज के लिए identify करने हो, technical perspective से तो वो बताएं पहले मार्केट बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है कोई खराब नहीं है, कल भी हमारी बात हो रही थी तो मैंने यही कहा था कि इदर से 8-650 तक जाने की इसमें strength दिखाई दे रही है Dare to Tata भी है ऐसे ही suggest कर रहा है कि हर put writing में बहुत ज्यादा दिखाई दे रही है और on the higher side, out of the money calls पे बहुत सारा interest दिखाई दे रहा है तो मेरे खाल से 8-650 तक जाने की strength है, 8-650 के एक बार review ले लेना चाहिए जो stocks की बात करें तो अतुल मुझे बहुत अच्छे दिखाई दे रहा है, चार्ट पे एक ascending triangle pattern का breakout दे चुका है, बहुत अच्छे volumes के साथ है तो इस stock को खरीद कर चल सकते है, stop loss 2067 लागा रखना चाहिए और targets 23-24 के होंगे जो कि बहुत बाच्छी मुव अपको देखने को मिल जाएगी in current level से दूसरा stock हो सद्बा जहां पे कल भी हमने एक अच्छा मुव देखा था और मेरे खाल से पिछले 3 महने का consideration breakout हमें देखने को मिल रहा है और इदर से stop loss बहुत नजदिक है 296 का और targets के लिए 330, 325 से 330 अगले 233 टेडिंग सेशन में देखने को मिल जाने चाहिए दूसरा है TCI जहां पे वापस एक बार एक अच्छे momentum आई है सारे सारे logistic stocks में वैसे भी हम momentum देख रहे हैं तो उसी का advantage TCI में भी देखने को मिल जाएगा इसके लिए stop loss sales करूँगा 342 का और targets के लिए करीबन 367 से 372 के targets आपको देखने को मिल जाने चाहिए आशेश थोड़ा सा अब हम bank से निकल गए थोड़ा IT की बात भी अबने कर ली यह farma ने काफी confidence दिखाया और I think आप यह देखे कि जून जुलाई में लोग ने बड़ा interesting समझा price को and frankly speaking महौल भी थोड़ा सुदरा आप देखे जिस प्रकार के CY15 का last quarter गुजरा और जिस प्रकार का CY16 का first quarter गुजरा जितने negative voices थे USFDA को लेकर वो थोड़े से कम होने शुरू हुए है एक catch up हुआ है अगर आप देखे पिछले एक डिर महीने में आपने exactly कहां कहां इंटरस्ट शो किया है और अपने clients को क्या equipment करा है अपने फार्मा में इस वांत देखें काफी interesting observation है definitely यहाँ पर अब एक तरह की अगर market terms में बोलो तो short covering देखने को मिली क्योंकि काफी negative महौल था इस sector के आसपास अब कुछ जो अच्छे counters हैं अच्छी कंपनी हैं वो संभल भी पाई ऐसा नहीं है उस समय एक time भी गुज़रा विरंदर और जो US FDA concerns आएं companies उनको address किये कुछ अपनी quality के विज़र से जल्दी कर पाती हैं कुछ time लेती हैं तो उसे साब से analysts फिर वापिस अपने drawing board पर जाते हैं और समझते हैं कि कौन सी companies ठीक जा रही हैं किनकी dependency कम होती जा रही है यूएस से related और किस तरह के acquisitions help करेंगे आगे approvals help करेंगे तो इन सब चीजों को perspective में लेके आपने बिल्कुल सही highlight कि कुछ stocks हैं जो अब attractive हो चले हैं हमको एक तो supply अच्छा लगता है और Glenmark यह दो stocks हैं जो हमें अच्छा लगते हैं दोनों के reason almost same है I would say कि dependency on the on US and also कुछ आने वाले time में कुछ new slope, supply की case में मैं ऐसा बोलूँगा किस तरीके से उनको उन्होंने management reject किया और cost cutting करी उसका फायदा बापको आने को मिलेगा और Glenmark definitely हमें और भी attractive लगता है लेकिन कुछ और stocks to watch देख लेते हैं उच जीवन यहाँ पर केर ने NCD की rating जो उसको बढ़ाया है NCD की rating A से बढ़ाकर A plus की है केर ने तो जीवन आज कही ना की सुर्खियों में है और साथ साथ अधानी पोर्ट्स यहाँ पर इंडिया रेटिंग ने NCD को A A plus rating दी है तो NCD की rating अप्ग्रेड हुई है इसका अधानी पोर्ट्स पर हो सकता है आता हुगा नजरा है और एक और कंप के साथ करार किया यूए में कमपनी के प्रॉडट्ट बेचने के लिए यह करार किया गया है ब्लू स्टार आज फोकस में रहेगा तो कुछ स्टॉक जहां पर फोकस रहे रोब से ICC Bank अप थोड़ दिर पहले हम बैंकिंग सेक्टर के ऊपर बात कर रहे थे, ICCI Prudential Life Insurance अगले underperform करके गया बैंकिंग सेक्टर को आपकी निजी शेत्र के बैंकों पे क्या व्यू है देखें I think जैसे महम बता रहे थे PSU में SBI से फिर भी एकमफर्ट आता है buy and downside जैसा scenario build होता है same is happening with the ICIC both quality banks have have seen the worst hit when we were seeing correction in banking sector and way beyond normal situation I would like to say that अब यह जो आपने news दी यह भी important factor है जो कोई ना कोई downside को limit करती है देखें जिस तरीका का move पिसले कुछ दिनों में आया है मुझे लगता है profit taking तो सब जगा आएगी ICIC bank में भी थोड़ी बहुत आज आज भी देखने को आपको शाद मिले लेकिन मैं वही बोलूँगा कि 220-225 के लेवल अगर किसी बज़ा से आते हैं और अगले हफते market थोड़ा profit taking देखती है तो I think for medium to long time investors it will be a good opportunity